Welcome to the Online Educational Portal of Web Institution. Here I am your host, Saurav. In this whole video, we are delivering the lectures on about table. So, let's achieve in Hindi language. Guys, हम web design के respect में HTML language के chapters को contain कर रहे हैं, जिसमें आज हमें TH tag के उभ्योग के बारे में पढ़ना है. Guys, TH का मतलब होता है table headings. TH से भी हम columns ही बनाते हैं. जो columns हम TD से बनाते हैं, उसी तरह के columns हम TH से भी बनाते हैं. But, TH का उप्योग तब हम करते हैं, जब मुझे ऐसे columns को बनाना हो, जिस column में text headings की तरह नचरा है. जैसे, इस table में अलग-अलग columns है, यह पहले रो के columns है, यह दूसरे रो के columns है, यह तीसरे रो के columns है. तो, इसमें जितने भी contents मैंने provide किया है, short of shooters, 10, 123, 124, इन सभी contents के heading को हमने name, class और roll से define किया है. तो, इस तरह के heading वाले box को मैंने th tag से बनाया होगा, यानि कि, पहले tr में, जो हमने तीन बार column बनाया है, इस तीनो columns को हमने th tag से बनाया है. इसी की वजह से, इसमें लिखे गए text heading की तरह और bold नज़र आ रहे हैं, clear? अब हम इसको practically achieve करते हैं, आप मुझे properly follow करें. ओके, so table बनाने के लिए, सबसे पहले मुझे बनानी होगी table की body, clear? तो table की body हमने शुरू की, और table की body हमने end कर ली, ओके? अब table को visible करने के लिए, आप set करोगे table का width, जैसे मैं set कर रहा हूँ width 300, और फिर set करोगे आप height, जैसे मैं set कर रहा हूँ 200, ओके? टेबल को आप properly दर्शाने के लिए, यानि की visible करने के लिए, आप लगाओगे border attribute और इसमें इसका value पास करोगे. आप जितने pixels value पास करोगे, उतने pixels की मोटाई table के border में add-in हो जाएगी. clear? अब आप देखे, हमने आपको previous video में क्या बताया? कि जब भी हम किसी table को बनाते हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उस table में कितने रोज का उप्योग किया गया है. तो basically, इस table में 1, 2, 3, 3 तीन रोज हैं, तो मैं क्या करूँगा? इस table के अंदर तीन बार रोज को बनाने वाले tag को शुरू करके बंद करूँगा. clear? okay, so, अब आप देखेंगे कि एक एक रो में कितने कितने कॉलियूम्स हैं, तो हर रो में 3-3 कॉलियूम्स हैं, ये पहला, ये दुसरा, ये तीसरा, okay, तो 3-3 कॉलियूम्स को बनाने के लिए, हर एक रो में मुझे उप्योग करना होगा, टीडी टैक को 3-3 कॉलियूम्स को, तो अगर मैं टीडी टैक का 3-3 कॉलियूम्स करूंगा, तो एक रो के अंदर 3 कॉलियूम्स बनेंगे, अब अगले रो में भी मुझे 3 कॉलियूम्स बनाने हैं, अगले रो में भी मुझे 3 कॉलियूम्स बनाने हैं, अब आप इसको प्रि फिस यह एक ordinary column की तरह दिख रहा है, अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं कुछ headings define करता हूँ, जैसे मैंने लिखा यहाँ पे name, और फिर मैंने लिखा यहाँ पे class, और फिर मैंने यहाँ पे लिखा roll, अब आप इसको save करके preview करें, ओके, name class roll, assign हो चुका है, अब मैं चाहता हूँ, name class roll का decorations कुछ ऐसा हो, जिसे यह headings की तरह दिखे, तो headings की तरह decorations करने के लिए, सबसे पहले तो मैं इसको bold कर दूँगा, यानि कि B tag से लॉग कर दूँगा, दूसरा, फिर मैं center tag से लॉग करूँगा, तो B के कारण name class roll मोटे दिखेंगे, और center के कारण हर डबो के बीच में name class और roll दिखेंगे, तो अगर आप चाहते हो, कि मुझे B यानि कि bold और center tag का उप्योग ना करना पड़े, और बिना इनका उप्योग किये हुए, ये headings की तरह न जराए, तो इनके columns को बनाने के लिए, जो आपने TD tag का उप्योग किया है, simply उसको आप TH में convert कर दो, तो TH tag से हमें कैसे column को बनाते हैं, जो columns हमारे table के data का headings होते हैं, clear, so simply जिस column को हमें TD tag से बनाना था, उस column को हमने TH tag से बनाया, तो इसका मतलब है, इस column के अंदर दिखने वाले जितने भी text होंगे, वो automatic headings की तरह नचराएंगे, clear, so, अगर वीडियो समझने में problems होई है, तो kindly इसके previous वीडियो को पहले watch कर ले, फर भी समझ में ना आये, तो इस वीडियो को maximum time watch करे, so kindly मेरे teaching experience को promote करे, मेरे channels को subscribe करना ना भूले, और मेरे videos को अपने friends में share करे, so thanks for watching my videos guys, have a great day,